हेलो स्टूडेंट्स, जैव प्रौद्योगिकी वाले चैप्टर में अपन ने जीन स्थानांतरण वाला एक महत्वपूर्ण टॉपिक पूरा कर लिया था, <clears throat> जिसमें अपन बहुत सारी फसली पादपों के अंदर वांछित जीन का स्थानांतरण करके उन पादपों को किस प्रकार से अपन पराजीनी पादप या ट्रांसजेनिक पादप बना सकते हैं। कोई भी अच्छे लक्षण को उस पादप में प्रकट करने के लिए अपन उस लक्षण से संबंधित जीन को वाहक की सहायता से या विषाणु की सहायता से किसी भी प्रकार से बिना वाहक के भी बहुत सारी विधियाँ अपन ने पढ़ी है। पादपों में जीन स्थानांतरण करके अपन अच्छे लक्षणों वाले ट्रांसजेनिक पादप विकसित करते हैं। इस टॉपिक को करने के बाद में अपन ने एक बीच में एक छोटा सा टॉपिक सीडीएनए लाइब्रेरी वाला भी कर लिया था। सीडीएनए क्या होता है उसके बारे में बताया था और कैसे सीडीएनए का एमआरएनए से निर्माण किया जाता है। आज अपन इस चैप्टर के अंदर बहुत ही एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें से क्वेश्चन जो होता है उसकी लगभग संभावना है कि बोर्ड एग्जाम के अंदर और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो आप जेट I C R के एग्जाम देते हो उसके अंदर भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये आपके एग्रीकल्चर के अंदर भी ये टॉपिक आता है। तो आज का अपना टॉपिक है कृषि के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का महत्व है। टॉपिक का नाम है कृषि के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का महत्व है। जैव प्रौद्योगिकी का महत्व है। इस टॉपिक में अपन को क्या पढ़ना है, देखो अब तक अपन ने बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा किस प्रकार से पादपों में जीन स्थानांतरण करते हैं उसकी क्रियाविधि कर ली थी कि कैसे अपन जीन स्थानांतरण कर सकते हैं। अब अपन पढ़ेंगे कि उस क्रियाविधि के द्वारा इस जैव प्रौद्योगिकी के अंदर जो तकनीक अपन यूज में लेते हैं उस तकनीक का उपयोग करके अब तक कौन कौन से ट्रांसजेनिक पादप विकसित किए जा चुके हैं। यानी काम अपन ने सीख लिया, मगर वैज्ञानिकों ने ये काम करके और बहुत सारे ट्रांसजेनिक पादप विकसित भी कर लिए हैं, जिनमें सामान्य पादप की अपेक्षा कुछ न कुछ विशेष लक्षण जरूर पाया जाता है। तो ऐसे ट्रांसजेनिक पादप जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा कृषि के क्षेत्र में कौन कौन से विकसित किए जा चुके हैं उन पादपों के बारे में अपन डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहला अपन इसको ये भी दे सकते हैं कृषि के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी के महत्व के अंदर ट्रांसजेनिक पादपों की बात करेंगे अपन। ट्रांसजेनिक या अपन पराजीनी पादप भी बोल सकते हैं। पराजीनी पादप यानी ऐसे पादप जिनमें वांछित जीन का स्थानांतरण कर दिया है अपन ने, ऐसे पादप अब तक कौन कौन से विकसित किए जा चुके हैं। तो सबसे पहला पादप जो है वो अपन ले रहे हैं बीटी कपास। बीटी कपास जिसको आप बीटी कॉटन या किलर कॉटन भी कहते हैं, किलर कॉटन भी कह सकते हैं। बीटी कपास या किलर कॉटन, कॉटन कपास के पादप को कहते हैं। मेरे ख्याल से हर एक बच्चे को इसका नाम सबको पता होगा कि बीटी कपास क्या होता है। सब खेतीबाड़ी से बिलोंग करते हैं, इलेवंथ क्लास में भी नाम आया होगा, एग्रीकल्चर में भी नाम आया होगा, बीटी कपास है, बीटी मक्का है। एक्चुअल में है क्या ये, पूरी कहानी अपन समझेंगे इस बीटी का मतलब क्या है। बीटी मक्का भी होते हैं, बीटी कपास भी होते हैं। एक्चुअल में बीटी कपास और बीटी मक्का ये जो है ना, ये ट्रांसजेनिक पादप है। ट्रांसजेनिक पादप का मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ऐसे पादप जिनमें किसी बाह्य जीन का समावेशन किया गया है, यानी सामान्य पादप से कुछ इसमें विशेष बात है। इस कपास का सामान्य पादप रहे, एक बीटी कपास का पादप रहे, तो इस बीटी कपास वाले पादप में कुछ विशेष बात है। ये क्या विशेष बात है और इसे कैसे विकसित किया जाता है, तो देखो, सामान्य कपास के पादप जो होते हैं उन कपास के पादपों के अंदर एक कीट, उस कीट का नाम है गुलाबी सड़न कीट। क्या नाम है? गुलाबी सड़न कीट, pink bollworm, pink bollworm, pink bollworm भी बोल सकते हैं इसे। ये जो कीड़ा है या कीट जो है, ये कपास के पादपों को संक्रमित करता है। यानी कपास की जब पैदावार, कपास के जब फसल जब परिपक्वन के समय पर आती है, उस समय पर ये कीड़ा जो है, ये कीट जो है, जब कपास के पादप में जो बोल होती है, जो गोला होता है जिसके अंदर कपास उत्पन्न होती है, जैसे ये इस प्रकार से बोल बनती है, उसके अंदर कपास के रेशे बनते हैं, तो ये बोल जो होती है, इस बोल को ये कीड़ा जो होता है ये संक्रमित करता है। संक्रमित करके इसमें छिद्रों का निर्माण कर देता है जगह जगह पर। छिद्र निर्माण करने से ये बोल जो है ना, ये गोला जो कपास का है, ये परिपक्व होने से पहले ही खराब हो जाता है और अंदर कपास के रेशे डेवलप ही नहीं हो पाते हैं, विकसित नहीं हो पाते हैं। फलस्वरूप कपास की पैदावार में लगभग साठ परसेंट तक की पैदावार में कमी होने लग गई थी। तो इसका कैसे, इसका उपाय क्या हो, यानी किस प्रकार से अपन इस कीट से पादपों को संक्रमित होने से रोक सकें, इसके लिए जैव प्रौद्योगिकी ने अपने जीन स्थानांतरण तकनीक के द्वारा कपास के पादप में एक ऐसा जीन स्थानांतरण किया जिससे पादप के अंदर इस कीट के प्रति प्रतिरोधक क्षमता आ गई है। और उस कपास के पादप को जिसमें जीन स्थानांतरण किया गया उसको बीटी कपास या किलर कॉटन कहा गया। अब इस बीटी का मतलब क्या है? यहाँ पर बीटी मैं लिख रहा हूं, बी का मतलब है बेसिलस, बेसिलस एक जीवाणु का नाम लिख रहा हूं मैं। बीटी का मतलब एक जीवाणु के नाम से है, शॉर्ट फॉर्म लीजिए बीटी। एक जीवाणु है जिसका नाम है bacillus, bacillus thuringiensis, thuringiensis, bacillus thuringiensis. तो थुरिंजिएंसिस से टी आ गया और बेसिलस से बी आ गया। ये क्या है? एक जीवाणु है, ठीक है। इस जीवाणु के अंदर एक जीन पाया जाता है, जीवाणु के अंदर एक जीन होता है, उस जीन को क्राई जीन भी कहते हैं। इस जीन का दूसरा नाम क्राई जीन भी है। इस क्राई जीन को इस जीवाणु से निकाल करके और इस कपास के पादप के अंदर, सामान्य कपास के पादप के अंदर स्थानांतरित किया गया। पादप में स्थानांतरण कैसे करते हैं, मैंने आपको पहले बताया था कि पूरा पादप जब डेवलप हो चुका है, विकसित हो चुका है, पादप में नहीं किसी कोशिका में, कपास की किसी कोशिका में स्थानांतरित किया गया और फिर इस कोशिका से नया पादप विकसित किया गया, तो उस कोशिका से विकसित पादप के अंदर उस जीन के लक्षण जो है वो प्रकट होने लगे थे। तो वास्तव में ये जीन जो होता है, जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर पाया जाता है, जिसको अपन क्राई जीन कहते हैं, ये जीन जो होता है एक प्रोटीन को निर्मित करता है, एक प्रोटीन बनाता है ये, और उस प्रोटीन का जो नाम है वो नाम क्राई प्रोटीन, क्राई प्रोटीन या कीटनाशी प्रोटीन, कीटनाशी प्रोटीन है। कहानी आपके समझ में आ रही है? बेसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणु के अंदर पाए जाने वाले जीन, जिसको क्राइजीन भी कहते हैं, ये जीन जो है एक प्रोटीन का संश्लेषण करता है। उस प्रोटीन का नाम है क्राई प्रोटीन या कीटनाशी प्रोटीन। कीटनाशी का मतलब इस कीट को, गुलाबी सड़न कीट जो है, इस कीट के लिए ये, ये जो प्रोटीन जो है ये विषाक्त है। यानी अगर इस कीट के शरीर में ये जो जीन, जो क्राई जीन के द्वारा बनाई जाने वाली जो प्रोटीन है, ये इस कीट के शरीर में चली जाएगी तो ये कीट जो होता है मर जाता है, यानी नष्ट हो जाता है। तो वैज्ञानिकों ने क्या किया, इस क्राई जीन को, इस जीन को क्या किया, कपास का जो पादप है, कपास के पादप में स्थानांतरित कर दिया। पादप का मतलब कोशिका में स्थानांतरित कर दिया, फिर कपास का पादप बना लिया। फलस्वरूप क्या हुआ, कपास के पादप के अंदर ये जो कीटनाशी क्राई प्रोटीन जो है ये संश्लेषित होने लग गई, यानी पूरा कपास का पादप जो है उसके हर एक भाग के अंदर क्राई प्रोटीन जो है वो बनने लग गई थी। अब इसके बाद में क्या हो गया, ये कीटनाशी प्रोटीन इस पादप के अंदर आ गई है। अब जैसे ही ये गुलाबी सड़न कीट इस कपास के पादप को संक्रमित करेगा, तो संक्रमण के दौरान ये इसके बोल को खाएगा, तो जैसे ही ये खाएगा तो उसके शरीर के अंदर क्या हो जाएगी, ये क्राई प्रोटीन जो है ना ये उसके शरीर में चली जाएगी। किसके, इस गुलाबी सड़न कीट के शरीर में। और ये गुलाबी सड़न कीट जो होता है ये मर जाता है, नष्ट हो जाता है। जिससे फायदा क्या हो गया, अब ये कपास का जो पादप है, इस कपास के पादप में गुलाबी सड़न कीट से प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो गई है, यानी प्रतिरोधी पादप हो गया है। तो इस प्रकार के पादप को, यानी बीटी कपास जो है, इस बीटी कपास के पादप को अपन कीट प्रतिरोधी पादप बोल सकते हैं। क्या, कीट प्रतिरोधी, किस कीट के प्रतिरोधी, गुलाबी सड़न कीट जो है उसके प्रति प्रतिरोधी हो गया है। या प्रतिरोधी का मतलब इसके अंदर ऐसी क्षमता विकसित हो गई है कि अब गुलाबी सड़न कीट जो है इस कपास के पादप को संक्रमित नहीं कर पाएगा। सामान्य कपास के पादप को संक्रमित कर सकता है मगर बीटी कपास को संक्रमित नहीं कर पाएगा, क्योंकि अपन ने इसके अंदर एक ऐसा जीन डाल दिया है जिसके द्वारा संश्लेषित जो कीटनाशी प्रोटीन है वो कीटनाशी प्रोटीन उस कीट को नष्ट कर देगी। फलस्वरूप इस कपास के पादप में प्रतिरोधक क्षमता आ गई है। ऐसे कपास के पादप को अपन ने क्या कहा है, कीट प्रतिरोधी पादप या बीटी कपास या किलर कॉटन कहा गया है। कहानी समझ में आ गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछा जाता है, चाहे आप कंपटीशन एग्जाम दे लो चाहे आप बोर्ड की एग्जाम दे लो, इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैंने आपको अपनी किताब के अंदर दो ही लाइनें हैं, थोड़ा डिटेल में बताया है। क्लियर?
इसके बाद में दूसरा ट्रांसजेनिक पादपों में अपन उदाहरण लेते हैं, वो है फ्लेवर सेवर टमाटर। फ्लेवर सेवर टमाटर। देखो, ट्रांसजेनिक पादप बनाने के बाद में उस ट्रांसजेनिक पादप का एक विशिष्ट नाम दिया जाता है। जैसे कपास का ट्रांसजेनिक पादप बनाया पादप बनाया तो उसका नाम बीटी कपास दे दिया, ठीक है। ऐसे ही टमाटर का भी एक ट्रांसजेनिक पादप विकसित किया गया जिसका नाम है फ्लेवर सेवर। यानी सीधा क्वेश्चन आता है कि फ्लेवर सेवर क्या है और इसे कैसे विकसित किया जाता है, तो आप क्या दो, क्या नाम दोगे, इसका आंसर क्या दोगे कि फ्लेवर सेवर टमाटर की एक ट्रांसजेनिक किस्म है। ट्रांसजेनिक किस्म है, यानी एक सामान्य टमाटर से एक अलग प्रकार के टमाटर है ये, जिसके अंदर कुछ विशेष बात है। क्या विशेष बात है वो तो अपन भी डिटेल से स्टडी करेंगे। तो फ्लेवर सेवर टमाटर की ट्रांसजेनिक किस्म का नाम है, ठीक है। अब देखो इसे कैसे विकसित किया गया। इसे विकसित करने के लिए देखो सबसे पहली बात तो अपन जो सामान्य टमाटर होती है उनमें नुकसान अपने क्या होता है कि टमाटर जो होते हैं उनका स्टोरेज टाइम जो होता है, संग्रहण काल जो होता है बहुत कम होता है। नॉर्मली अपन देखते हैं कि अपन घर पे टमाटर लाते हैं, तीन चार दिनों के अंदर टमाटर अगर पड़े रह जाते हैं तो वो सड़ गल जाते हैं, उनकी फल भित्ति जो होती है नरम हो जाती है और वो गलने लग जाते हैं। तो वैज्ञानिकों ने ऐसे टमाटर विकसित किए कि जिनका संग्रहण काल जो होता है वो सामान्य टमाटर की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा था, यानी दो तीन महीने तक भी अगर उन टमाटर को रख दें तो वो टमाटर जो होते हैं वो कठोर ही बने रहते हैं, यानी उनकी फल भित्ति जो है ना टमाटर के चारों तरफ की भित्ति वो नरम नहीं पड़ती, वो सड़ती गलती नहीं है, इसलिए टमाटर लंबे समय तक संग्रहित करके रखे जा सकते हैं। तो ऐसे टमाटर को फ्लेवर सेवर टमाटर कहा गया। अब कैसे बनाया गया इसे, देखो टमाटर जो होता है उस टमाटर की जो फल भित्ति होती है, नॉर्मली फल भित्ति होती है वही अगर गलती है तभी टमाटर सड़ नरम पड़ जाते हैं। तो फल भित्ति जो होती है उस फल भित्ति को गलाने वाला, फल भित्ति को गलाने वाला एक एंजाइम जिसका नाम है, गलाने वाला एंजाइम जिसका नाम है पोलीग्लेक्टोरोनेट, पोलीग्लेक्टोरोनेट। ये एक एंजाइम है जो प्राकृतिक रूप से ही टमाटर के जो फल होते हैं उनके अंदर बनता है और ये पोलीग्लेक्टोरोनेट का संश्लेषण जैसे जैसे बढ़ता जाता है वैसे वैसे ये टमाटर के फल भित्ति को गलाता जाता है और फलस्वरूप टमाटर जो होते हैं वो जल्दी ही खराब होने लग जाते हैं। तो वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक ऐसा जीन इस टमाटर के पादप के अंदर ट्रांसफर किया, टमाटर के पादप में ट्रांसफर किया कि वो जीन जो होता है इस पोलीग्लेक्टोरोनेट के संश्लेषण को रोक देगा। यानी पोलीग्लेक्टोरोनेट एंजाइम को बनाने वाला जो जीन जो है ना, उस जीन का प्रतिरोधी जीन डाल दिया ये। यानी ये जीन डालने पर ये जीन क्या करेगा, जो अपने बाहर से जीन डाला है ये जीन पोलीग्लेक्टोरोनेट एंजाइम को बनाने वाले जीन के काम को रोक देगा, यानी इस एंजाइम का संश्लेषण नहीं होने देगा। और जब ये एंजाइम नहीं बनेगा तो टमाटर की जो फल भित्ति है उसको गलाने का काम नहीं हो पाएगा, टमाटर की फल भित्ति नहीं गलेगी, इसका मतलब टमाटर जो होते हैं वो कठोर बने रहेंगे, यानी लंबे समय तक संग्रहित बने रहेंगे। और इस जीन का स्थानांतरण जो है वो एक तकनीक के द्वारा किया गया जिसका नाम है एंटीसेंस, एंटीसेंस आरएनए तकनीक।
यानी एंटीसेंस आरएनए तकनीक के द्वारा एक ऐसे जीन को टमाटर के अंदर स्थानांतरित किया गया कि वो जीन जो होता है पॉलीग्लेक्टोरोनेट नामक एंजाइम के संश्लेषण को रोक देता है। फलस्वरूप टमाटर की फल भित्ति खराब नहीं होती, गलती नहीं है, जिससे टमाटर जो होते हैं लंबे समय तक संग्रहित रखे जा सकते हैं। ऐसे टमाटर को नाम दिया गया फ्लेवर सेवर। बात समझ में आ गई है? ये हो गया अपना फ्लेवर सेवर टमाटर। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांसजेनिक पादपों के बारे में मैंने आपको बताया है। बहुत बार ये क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम पूछा जाता है, चाहे फ्लेवर सेवर की बात कर लें, चाहे अपन बीटी कॉटन की बात कर लें। इससे जो कृषि के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का महत्व है, इसमें और भी बहुत सारे ट्रांसजेनिक पादप है जो अगले वीडियो में अपन डिस्कशन करेंगे। नाम बता देता हूँ मैं, जैसे आपको ट्रांसजेनिक मक्का है, अभी बताया मैंने बीटी मक्का। वैसे बीटी मक्का एक अलग चीज़ है, ट्रांसजेनिक मक्का को एक अलग उद्देश्य से बनाया गया है। खरपतवार नाशी पादपों का निर्माण करना है, नरबंधे पादप को विकसित करना है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण को बढ़ाने के लिए ट्रांसजेनिक पादप विकसित किए गए हैं। तो तीन चार प्रकार के पादप और बचे हैं, उनका डिस्कशन अपन अगले वीडियो में फिर करेंगे। तो फिलहाल ये दो पादप आपको मैंने बताए हैं, इनको ध्यानपूर्वक आप वीडियो को दो बार सुन लेना, क्योंकि क्वेश्चन इसमें से मोस्टली पूछे जाते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you.